Friends, आज हमारा dress making course की सेकंड क्लास है, ये थ्योरी की क्लास है और जो हमारा फर्स्ट लेसन आधा रह गया था उसे आज हम कंप्लीट करेंगे। फ्रेंड्स, आज हम इसमें सीखेंगे कि जो हमारी मशीन में प्रॉब्लम आ जाती है, जैसे भारी चलना, सुई टूटना या फिर सिलाई सही नहीं आना, तो वो प्रॉब्लम क्यों आती है और उसे हम कैसे ठीक कर सकें। फ्रेंड्स, जब हम Silai machine का यूज़ करते हैं तो छोटी छोटी ये प्रॉब्लम आती रहती हैं, तो हमें थोड़ी सी नॉलेज होनी चाहिए कि उन्हें हम ठीक कर सकें। बार बार हम मैकेनिक के पास नहीं ले जा सकते। अगर छोटी छोटी प्रॉब्लम के लिए हम मैकेनिक के पास जाएंगे तो हमारा टाइम वेस्ट होगा और हमारे पैसे भी खर्च होंगे। तो फ्रेंड्स, चलो शुरू करते हैं, जानते हैं कि क्या क्या प्रॉब्लम आती है मशीन में और उन्हें कैसे ठीक करें। सबसे पहला पॉइंट है फ्रेंड्स, भारी चलना। अगर मशीन भारी चलती है उसके क्या क्या कारण होते हैं और कैसे उसे हम ठीक करें। सबसे पहला है शटल में धागा फंस गया हो। फ्रेंड्स, अगर शटल में धागा फंस जाता है तो हमारी Silai machine भारी चलती है, तो उसे ठीक करने के लिए हम क्या करेंगे, शटल से धागे को निकाल देंगे। नंबर 2, बॉबिन वाइंडर का दबा हुआ होना। फ्रेंड्स, बॉबिन वाइंडर क्या होता है, जहाँ पे हम अपनी जो मशीन की फिरकी होती है, आप उसे क्या बोलते हैं फ्रेंड्स, जिसमें धागा भरा जाता है, मुझे कमेंट करके बताना। तो फ्रेंड्स, जहाँ से हम अपनी फिरकी में या धागा भरते हैं वो दबा हुआ होगा तो हमारी Silai machine भारी चलती है, तो उसे हम उठा देंगे तो हमारी Silai machine सही चल पड़ेगी। यदि पुर्जे में जंग लग गया हो, फ्रेंड्स आपने काफ़ी टाइम से मशीन को यूज नहीं किया हो तो मशीन के किसी पुर्जे में जंग लग जाता है तो उसे हमें चेंज कर देना चाहिए। मशीन में काफ़ी समय से तेल नहीं दिया गया हो। फ्रेंड्स, अगर आप ज़्यादा काम करते हैं तो मशीन में एक या दो दिन में तेल डालते रहना चाहिए। अगर ज़्यादा ज़्यादा दिन में आप मशीन पे काम करते हैं तो हफ्ते में एक बार मशीन में तेल ज़रूर डालना चाहिए। अगर आप मशीन में तेल नहीं डालोगे तो मशीन भारी चलती है, तो इसीलिए फ्रेंड्स मशीन को साफ़ करके उसमें तेल ज़रूर डालना चाहिए। उसके बाद है माल ज़्यादा कसा हुआ हो। मतलब फ्रेंड्स, माल किसे बोलते हैं, जो हमारी मशीन की रस्सी होती है ना, पैरों वाली मशीन की जो रस्सी होती है, अगर वो ज़्यादा ही टाइट होगी तो हमारी मशीन भारी चलेगी, तो उसे हमें लूज कर लेना चाहिए। सेकंड पॉइंट हमारा है सुई टूटना। हमारी मशीन बार बार सुई क्यों तोड़ती है, उसके क्या कारण होते हैं। फ्रेंड्स, सबसे पहला कारण सुई सही से फिट नहीं की गई हो। तो फ्रेंड्स, आपको देख लेना है कि मशीन में हम सुई कैसे फिट करें, तो उसकी मैं आपको वीडियो बना के बता दूंगी कि आप मशीन में सुई कैसे फिट करें। नंबर 2, सुई कपड़े के अनुकूल ना हो। फ्रेंड्स, मतलब अगर मोटा कपड़ा है और पतली सुई ले ली हमने, जैसे विंटर के कपड़े होते हैं वो मोटे होते हैं और हम 11 नंबर की सुई से उसे स्टिच करेंगे तो हमारी सुई टूटने के चांस रहते हैं, इसीलिए हमें सुई भी कपड़े के अनुकूल ही रखनी चाहिए। नंबर 3, सुई घटिया किस्म की हो। फ्रेंड्स, जो वैसे तो मार्केट में काफ़ी तरह की सुइयाँ आई हुई हैं, बट जो ऑर्गन और सिंगर की जो सुइयाँ होती हैं वो सबसे बेस्ट होती हैं, वो सभी मशीनों में चल जाती हैं, इसीलिए हमें सुई अच्छी खरीदनी चाहिए। नंबर 4, दबाव पैर का पेंच ढीला हो। अगर फ्रेंड्स जो हमारा फुट होता है, दबाव पैर हम फुट को बोलते हैं, मशीन का जो फुट होता है, अगर वो ढीला होगा तो वो हिलेगी, तो सुई उसके ऊपर लगेगी तो वो टूट जाएगी। नंबर 5, बॉबिन केस सही से फिट न हो। फ्रेंड्स, पिछली वीडियो में हमने पढ़ा था कि जब हम बॉबिन केस को लगाते हैं तो टक की आवाज़ आती है। अगर फ्रेंड्स टक की आवाज़ नहीं आएगी तो हमारी बॉबिन केस सही से फिट नहीं होती, इसीलिए बॉबिन केस को सही से फिट करना चाहिए। धागे को खींच कर तोड़ा गया हो। फ्रेंड्स, कई बार हम क्या करते हैं, सिलाई करते करते एकदम से कपड़े को खींच लेते हैं तो वो सुई थोड़ी सी टेढ़ी होके और फुट से टकरा जाती है, जिससे हमारी सुई टूट जाती है। इसीलिए हमें कपड़ा भी ध्यान से बाहर निकालना चाहिए और धागे को कैंची से काटना चाहिए। नंबर 6, कपड़ा श्रिंक न किया गया हो। मतलब फ्रेंड्स कपड़े को अगर धोया ना गया हो, कई कपड़े ऐसे होते हैं बहुत हार्ड होते हैं, बगैर धुले हुए वो सॉफ्ट नहीं होते, तो हमें कपड़े को श्रिंक करना चाहिए, मतलब धो के रखना चाहिए। और वैसे भी फ्रेंड्स कपड़ा जो श्रिंक होने वाला होता है यानी सुकड़ने वाला होता है, उसे हमेशा धोकर ही कटिंग करें और स्टिच करें। नंबर 8, सुई मुड़ी हुई हो या टेढ़ी हो। फ्रेंड्स कई बार क्या होता है, हम ऐसे कपड़े को खींच कर निकालते हैं तो सुई टेढ़ी हो जाती है, टेढ़ी होने की वजह से वो फुट से टकराएगी और टूट जाएगी, इसीलिए सुई को हमें अगर टेढ़ी हो रखी हो तो उसे बदल देना चाहिए। नंबर 9, सुई की लट घिस गई हो, मतलब आगे की जो नोक होती है फ्रेंड्स वो घिस गई होगी तो भी हमारी सुई खराब हो जाती है, इसीलिए हमें बदल देनी चाहिए। नंबर 3, बखिया ठीक न आना। जो हमारी सिलाई होती है वो ठीक क्यों नहीं आती, उसके क्या कारण है और उसे हम कैसे ठीक करें। ऊपर नीचे के धागे की मोटाई एक समान न हो। फ्रेंड्स अगर ऊपर नीचे के धागे की मोटाई एक समान नहीं होगी तो हमारी सुई टूटती है, इसीलिए हमें एक जैसे धागे से ही सिलाई करनी चाहिए। नंबर 2, बॉबिन केस की पत्ती घिस गई हो। अगर हमारी बॉबिन केस की पत्ती घिस गई होगी ना फ्रेंड्स तो भी हमारी जो सिलाई है वो अच्छी नहीं आती, इसलिए हमें बॉबिन केस को चेंज कर देना चाहिए। नंबर 3, ऊपर ऊपर नीचे का धागा अधिक कसा हुआ हो। फ्रेंड्स, जैसे मैंने आपको बताया था कि ऊपर नीचे का धागे का कसाव एक समान होना चाहिए। अगर फ्रेंड्स इनमें से एक भी अगर लूज या टाइट होगा तो हमारा जो सिलाई है वो ख़राब आती है। इसीलिए हमें क्या करना चाहिए फ्रेंड्स, जिसमें से हमारा धागा निकलता है, थ्रेड टेंस डिवाइस, उन्हें थालियाँ भी बोलते हैं, उसमें से धागा निकल रहा होता है तो उसमें से पेच को थोड़ा सा हम लूज या टाइट करके हमारे धागे का कसाव एक जैसा कर सकते हैं। नंबर 4, सुई ऊंची या नीचे फिट की गई हो। फ्रेंड्स, अगर आपने सही से सुई फिट नहीं की होगी, मतलब या तो फिर थोड़ी सी नीचे छोड़ दी होगी या फिर ऊपर ज़्यादा सटा दी होगी, तो भी हमारी सिलाई सही नहीं आती। तो हमें सुई को भी सही से फिट करना चाहिए। तो फ्रेंड्स, आप मुझे एक बार ये बताओ कि मैं इस टॉपिक पे, सुई फिट करने के टॉपिक पे वीडियो बनाऊं या ना बनाऊं, प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना। सुई की नोक घिस गई हो। फ्रेंड्स, अगर सुई की नोक घिस जाती है तो हमारी सुई अगर सुई की नोक घिस जाती है तो भी हमारी सिलाई अच्छी नहीं आती, क्योंकि अगर फ्रेंड्स आगे से नोक घिस जाएगी तो वो अगर कपड़े में जाएगी तो साथ में कपड़ों के जो धागे होते हैं, जिन तारों से कपड़ा बना हुआ होता है, उसे भी अपने साथ ऊपर की साइड लेके आएगी और पूरे कपड़े को भी ख़राब कर देगी। इसीलिए घिसी हुई नोक की सुई से हमें सिलाई नहीं करनी है, हमें सुई को बदल देना है। नंबर 4, फ्रेंड्स, धागा बार बार टूटने का क्या कारण होता है, क्यों बार बार धागा टूटता है, इसके क्या कारण है। नंबर 1, धागा कपड़े के अनुकूल न हो। फ्रेंड्स, ये भी पहले काफ़ी बार बता चुकी हूँ मैं। नंबर 2, सेटल का नक घिस गई हो, मतलब जो सेटल की पत्ती होती है ना, वो घिस जाती कई बार, इसीलिए वो बार बार सुई तोड़ती है। ये आपको मैकेनिक को ही दिखानी पड़ेगी तभी ये ठीक होगी। धागा क्रम से न डाला गया हो। फ्रेंड्स, बिगनर से काफ़ी बार ये मिस्टेक होती है, वो धागा सही से नहीं डालता है, या तो जो उसको लबलबी बोलते हैं इस बुक के अकॉर्डिंग, जिसमें से धागा ऊपर नीचे ऐसे ऐसे जाता है, उसमें नहीं डालते, या फिर जो जिसमें से धागा गुजरता है थालियाँ, थ्रेड टेंस डिवाइस, उसमें नहीं डालते। अगर धागे को हम क्रम से नहीं डालेंगे तो हमारा धागा बार बार टूटेगा जिस और सिलाई भी नहीं हो पाएगी। नंबर 4, बॉबिन में धागा अधिक भरा हो। फ्रेंड्स, अगर बॉबिन में हम धागा अधिक भर देंगे तो वो घूमेगी नहीं, इसी वजह से हमारा बार बार धागा टूटेगा, इसीलिए हमें बॉबिन में धागा कम भरना है। सुई उल्टी लगा दी हो। फ्रेंड्स, अगर आपकी छोटी मशीन है तो आपने देखा होगा कि हमारी जो सुई होती है वो एक साइड से चपटी होती है, बाकी इस साइड से गोल होती है। तो हम कई बार क्या करते हो, चपटी साइड, वैसे तो चपटी साइड गज के ऐसे मिला के लगानी होती है, और कई बार हम क्या मिस्टेक करते हैं, जो गोल साइड होते हैं वो गज से मिला के और तब उसे सेट कर देते हैं। तो उससे फ्रेंड्स क्या होगा, हमारा धागा बार बार टूटेगा।
तो इसीलिए हमें सुई को ध्यान से लगाना है। नंबर 6, धागा गांठ वाला हो। फ्रेंड्स अगर धागा गांठ वाला होगा तो बार बार टूटेगा ही। तो फ्रेंड्स ये हमारे कारण थे कि हमारी सिलाई ख़राब क्यों आती है। I hope friends आपको ये समझ में आ गया होगा। और हमारा नेक्स्ट चैप्टर है सिलाई में प्रयोग होने वाले उपकरण यानी औजार क्या क्या होते हैं फ्रेंड्स, वो सभी हम नेक्स्ट वीडियो में सीखेंगे। इसे मैं अच्छे से आपको सभी जो हमारे टूल्स हैं वो मैं आपको दिखाऊंगी। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय।